हाय बच्चे लोग, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे और अच्छी तरीके से खेल कूद रहे होंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल जायसवाल और आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR Juniors. तो दोस्तों एक सरप्राइज आपको बहुत दिनों से मैं आपको देने की कोशिश कर रहा था, जो कि है एक न्यू टीचर। तो वो JR Juniors पे हमारे साथ जुड़ गई हैं। दोस्तों मैं तो आपको पढ़ाता रहूंगा ही, बहुत सारे सब्जेक्ट्स मैं आपको पढ़ाता रहूंगा, लेकिन जो बाकी छोटे बच्चे हैं उनके लिए हमने एक नई मैडम को हायर किया हुआ है और वो मैडम का नाम है प्रिया मिश्रा मैडम। तो अभी आपको प्रिया मिश्रा मैडम पढ़ाएंगे बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स, बीच-बीच में मेरे वीडियोस भी आएंगे, बीच-बीच में उनके वीडियोस भी आएंगे और बहुत अच्छी तरीके से हम सभी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे। तो बस हमारे साथ बने रहना। तो अभी मैं जा रहा हूं, अभी प्रिया मैडम लेक्चर को शुरुआत करेगी, वीडियो की शुरुआत करेगी, पढ़ाने को शुरुआत करेगी। तो आप लोग बस सपोर्ट करना और अच्छे अच्छे लाइक और अच्छे अच्छे कॉमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है?
कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। So my name is Priya Mishra और मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ साइंस का एटीन्थ चैप्टर। सो, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, दिस चैप्टर, इसका नाम ही हम सुन के समझ जाएंगे खुद ही कि द एनवायरनमेंट एंड अस। हम एनवायरनमेंट के, अपने एनवायरनमेंट के बारे में पढ़ेंगे और हमारे बारे में पढ़ेंगे। हम एनवायरनमेंट के साथ क्या-क्या करते हैं और उससे एनवायरनमेंट में कितना बुरा असर पड़ता है उसके ही बारे में इस चैप्टर में हमें बताया गया है। सो, स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट, सबसे पहला टॉपिक हमारा क्या है, डिफॉरेस्टेशन। सो डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन का मीनिंग क्या होता है? डिफॉरेस्टेशन का मीनिंग, फॉर, सबसे पहले फॉरेस्टेशन का मीनिंग जानते हैं और फिर उसके बाद डिफॉरेस्टेशन का मीनिंग जानेंगे। फॉरेस्टेशन मीन्स कि हमारा जंगल जो हम लगाते हैं और डिफॉरेस्टेशन जिसको हम काट के जो अब दिन पर दिन ख़त्म होते जा रहा है वो क्या हो गया है, डिफॉरेस्टेशन उसको बोलते हैं। सो डिफॉरेस्टेशन कौन करता है? हम ही करते हैं, है ना। सो, सबसे पहले इसमें क्या बताया गया है हमें कि हमारे वर्ल्ड का, हमारे वर्ल्ड का पॉपुलेशन कितना है। हमारे वर्ल्ड का पॉपुलेशन है 600 करोड़। ओके, सो 600 करोड़ हमारे वर्ल्ड का पॉपुलेशन है। सोचो कि इस पूरे वर्ल्ड में 600 करोड़ पीपल रहते हैं और शायद अभी बढ़ भी गए होंगे। ओके, सो और सिर्फ और सिर्फ इंडिया का, सिर्फ इंडिया का पॉपुलेशन कितना है? इंडिया का पॉपुलेशन है 135 करोड़। ओके, 135 करोड़ सिर्फ इंडिया का पॉपुलेशन है एंड सेम ऐसा ही चाइना का भी पॉपुलेशन 135 के अप्रॉक्स में है। सो, सोचिए आप लोग कि इंडिया का कितना ज़्यादा पॉपुलेशन है एंड वैसे ही और इतने सारे कंट्रीज़ का पॉपुलेशन है और इसके वजह से ये सारे मिल के क्या करते जा रहे हैं, दिन पर दिन डिफॉरेस्टेशन करते जा रहे हैं अपने नीड्स के वजह से। हम अपने नीड्स को कंप्लीट करने के लिए अप, अपने टेक्नोलॉजीज़ को जैसे जैसे इन जैसे जैसे ह्यूमन बींग्स अपने टेक्नोलॉजी को डेवलप कर रहे हैं वैसे वैसे वो क्या कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, लैंड की ज़रूरत पड़ेगी, वाटर की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, सो इन चीज़ों के वजह से हम जितने भी वाटर रिसोर्सेज है, लैंड्स है, उनको क्या कर रहे हैं, दिन पर दिन क्षति पहुंचा रहे हैं, दिन पर दिन उनको ख़राब किए जा रहे हैं। किसके वजह से? अपनी नीड्स को, अपनी जो मो दिन पर दिन जो उनकी नीड्स बढ़ती जा रही है हमारी, उनके वजह से हम क्या करते जा रहे हैं, अपने फॉरेस्ट को, अपने फॉरेस्ट, अपने जंगलों को नाश किए जा रहे हैं, दिन पर दिन ख़त्म करते जा रहे हैं। सो, इस चैप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट चैप-, फर्स्ट है हमारा टॉपिक डिफॉरेस्टेशन। तो डिफॉरेस्टेशन में हमें क्या बताया गया है कि हम कैसे, कैसे हम लोग अपने पॉपुलेशन को दिन पर दिन बढ़ा रहे हैं और अपने जंगलों को नुकसान पहुंचाते जा। सो, आपको याद रखना है, हाँ, हमेशा हमारा कि पॉपुलेशन कितना है, 600 करोड़, ओके, और इंडिया का 135 करोड़। सो न्यू टेक्नोलॉजीज़ की वजह से क्या कर रहे हैं हम, लैंड, लैंड हमें नीड हो रही है लैंड की। अगर हम कोई कंपनी खड़ा करेंगे तो उसके लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी, लैंड की ज़रूरत पड़ेगी। और अगर हमें लैंड की ज़रूरत पड़ रही है तो हम क्या करेंगे, लैंड की, लैंड की ज़रूरत पड़ने की वजह से हम क्या करेंगे, हमारे जंगलों को काटेंगे। जंगलों को काटेंगे तो ही तो हमें ज़मीन मिलेगा और फिर बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ वगैरह लगाएंगे। सो, इसकी वजह से क्या करते जा रहे हैं हम, दिन पर दिन जंगलों को काटते जा रहे हैं। एंड वैसे, वैसे ही वाटर रिसोर्सेज को, कितने सारे नदियों को बंद किया जा रहा है, किसकी वजह से उस पर, और साथ साथ में उसमें गंदा गंदा कंपनी वगैरह का पानी छोड़ा जा रहा है, जिसकी वजह से उसका पानी गंदा हो जा रहा है। एंड दिन पर दिन वो जंगलों को कटने की वजह से ज़्यादा धूप आता है, ज़्यादा सनलाइट आता है, और उसके बाद ये जंगल दिन पर दिन, अ, क्या बोलते हैं, वाटर, अ, वाटर रिसोर्सेज सारे सूखते जा रहे हैं दिन पर दिन। सो, वैसे ही हम क्या किए जा रहे हैं, अपने वाटर रिसोर्सेज को भी कम किए जा रहे हैं। बट आप लोग ही बताइए, अगर वाटर रिसोर्सेज नहीं होगा तो हम क्या पिएंगे बताइए, और अगर जंगल नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, सांस कैसे लेंगे हम? जंगलों की नीड सबको है कि नहीं? वैसे ही जंगलों को बिल्कुल भी काटना नहीं चाहिए। सो देन क्या कर रहे हैं इंडिया, अ, प-, प-, पीपल्स, मैन क्या कर रहे हैं अपने नीड्स की वजह से agriculture, agri, uh, open places required for, uh, on a very large scale for agriculture, housing, industry and for building roads के लिए क्या कर रहे हैं हम, हमारे कौन-कौन से नीड्स है इंडस्ट्री की, हाउसिंग की, घर बनाएंगे तभी तो इंसान रहेंगे, इतनी पॉपुलेशन कहाँ पे रहेगी, 35 करोड़ पॉपुलेशन, 600 करोड़ पॉपुलेशन कहाँ पे रहेगी, उसके लिए उनको हाउसिंग की ज़रूरत पड़ेगी। एंड सर्वाइव करने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ेगी, लैंड्स तो रहने चा-, अ, क्या बोलते हैं, कंपनीज वगैरह तो रहनी चाहिए, तभी तो हम सर्वाइव कर पाएंगे, कमाएंगे नहीं तो खाएंगे कहाँ से। सो, उसकी वजह से इंडस्ट्रीज़ का, इंडस्ट्री दिन पर दिन इंडस्ट्रियल एरियाज वगैरह बढ़ते जा रहे हैं। एंड ये फॉरेस्ट वगैरह को क्या कर रहे हैं हम, कट कर रहे हैं रोड्स वगैरह बनाने के लिए। जैसे पहाड़, कितने सारे पहाड़ ऐसे पहाड़ी एरियाओं में वगैरह में जाएंगे ना हम तो देखेंगे पहाड़ को कट कर करके उधर पे घर बनाए जा रहे हैं, रास्ते बनाए जा रहे हैं। सो, वैसे ही क्या कर रहे हैं हम, हमारे फॉरेस्ट को नुकसान पहुंचा रहे हैं वैसे। देन आगे क्या है, The, the environment provides के the environment provide shelter to different kinds of living things. There are, there are many type of plant to in forest. हमारे फॉरेस्ट में कितने मैनी टाइप ऑफ प्लांट्स हैं, okay, and many type of plants है, वो किसके लिए है? बर्ड्स के लिए है, हमारे लिए है, हम सबके लिए ही है ना प्लांट्स। वो प्लांट्स खुद के लिए कुछ करते हैं क्या? वो तो साथ मतलब वो तो हमारे वजह, हमारे लिए ही, हमारा ही, अ, ऑक्सीजन हमारी वजह से वो अपना, वो क्या लेते हैं, अ, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और हमारे लिए क्या करते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो वो हमारे ही अच्छे के लिए कर रहे हैं, है कि नहीं? बट फिर भी हम क्या करते हैं, उनको ही कट करते जा रहे हैं। सो, अगर हम दिन पर दिन आ, आ, जंगलों को कट करेंगे, सो क्या होता जा, क्या होते जाएगा, दिन पर दिन वो जंगल कम होते जाएंगे। एंड जंगलों में जो बर्ड्स रहते हैं, बर्ड्स अपना घोंसला बना के रहते हैं कि नहीं, नेस्ट वगैरह बना के रहते हैं ना बर्ड्स, आ, क्या बोलते हैं ये पेड़ वगैरह, पेड़ के ऊपर टहनियों वगैरह पे क्या करते हैं बर्ड्स के नेट्स, ने, नेस्ट वगैरह, ऐसे ऐसे नेस्ट वगैरह बना के रहते हैं, वहाँ पे सर्वाइव करते हैं। ये तो हो गया बर्ड्स की बात। वैसे ही एनिमल्स, अगर हम एनिमल्स को, एनिमल्स के लिए, उन एनिमल्स का घर कौन सा होता है, एनिमल्स का शेल्टर क्या होता है? जैसे हम घरों में रहते हैं वैसे ही क्या आप शेर को घर में रखते हैं क्या? नहीं रखते हैं ना, वो जंगल में ही रहेंगे। क्या हम हाथी को रख सकते हैं क्या घर पे? नहीं रख सकते, उसको तो जंगल में ही रहना पड़ेगा। तो उनका घर जब हम काटते जा रहे हैं तो वो बाहर आएंगे ही, है ना, बाहर आने लगेंगे, तो उससे भी हमें प्रॉब्लम होता है। एंड जंगल में रहते हैं उससे भी हम प्रो-, हमें ही प्रॉब्लम होता है। हम जंगलों को काटते जा रहे हैं एंड उनका घर ख़त्म करते जा रहे हैं। तो वैसे ही से मंकी, डियर्स, एलिफेंट, टाइगर, ये सब क्या है, हमारे जितने भी एनिमल्स हैं जो कि जंगल में ही रह सकते हैं, उनको हम घर में नहीं रख सकते। तो वैसे एनिमल्स के लिए क्या करते जा रहे हैं, हम उसका घर ख़त्म करते जा रहे हैं। सो, हमने डिफॉरेस्टेशन तो पढ़ लिया। डिफॉरेस्टेशन में क्या सीखा हमने, शॉर्ट में देखते हैं एक बार। डिफॉरेस्टेशन में हमने क्या सीखा कि हम क्या करते जा रहे हैं, हमारे वर्ल्ड की पॉपुलेशन इतनी 600 करोड़ है एंड अपनी नीड्स के वजह से हम क्या कर रहे हैं, इंडस्ट्री एरिया बढ़ा रहे हैं, लैंड्स को एंड वाटर रिसोर्सेज को क्या कर रहे हैं, दिन पर दिन ख़त्म करते जा रहे हैं। किसके वजह से? New new technology in human being, हम, हम खुद से न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज लेके आते हैं और उन टेक्नोलॉजी को लाने के लिए हम क्या करते हैं, लैंड्स को और वाटर रिसोर्सेज को क्या करते हैं, हम दिन पर दिन ख़त्म करते जा रहे हैं। एंड उसकी वजह से क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन बढ़ते जा रहा है। इतना समझ में आ गया। Then हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, पॉल्यूशन। क्या है हमारा next topic? Pollution. Pollution, pollution तो आजकल सबको पता है कि पॉल्यूशन क्या है और पॉल्यूशन कितना ज़्यादा बढ़ गया है आजकल।
पॉल्यूशन कितने टाइप्स के होते हैं, पॉल्यूशन कितने टाइप्स के होते हैं आप लोग को पता होगा। पॉल्यूशन, फर्स्ट पॉल्यूशन क्या है? Water pollution. Water pollution is first pollution and उसके ही बारे में हम पढ़ने वाले हैं। वैसे ही क्या है, एयर पॉल्यूशन भी है, वाटर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन है, लैंड पॉल्यूशन है, बहुत सारे पॉल्यूशन के टाइप्स हैं। जैसे हम हर पॉल्यूशन को तो दिन पर दिन बढ़ाते जा रहे हैं तो पॉल्यूशन के तो टाइप्स बढ़ते ही जाएंगे, है ना। तो वैसे ही सबसे फर्स्ट हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, वाटर के बारे में। वाटर को कैसे पॉल्यूट कर रहे हैं हम, वाटर को दिन पर दिन पॉल्यूट करते ही जा रहे हैं। जैसे कि हमने डिफॉरेस्टेशन में भी देखा था कि हमने क्या देखा था, वहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया बढ़ाते जा रहे हैं हम। जैसे जैसे इंडस्ट्रियल एरिया बढ़ते जाएगा वैसे वैसे क्या होते जाएगा, वाटर रिसोर्सेज भी ख़राब होते जाएंगे। क्योंकि जैसे जैसे कंपनियां बढ़ती है, कंपनियां बढ़ती है वो अपना काम करेंगे और उसके बाद जो गंदा पानी होता है उनका, पॉइजनस पानी जो होता है उनका, वो क्या करते हैं हम हमारे नदियों नालों में वो डायरेक्ट बिना प्रोसेस के, बिना प्रोसेस के वो क्या करते हैं, नदियों में नालों में डायरेक्ट ही फेंकते हैं। एंड उसकी वजह से वो क्या होता रहता है, जिस जगह पे वो पानी आता है उस जगह पे, उस जगह का जो पूरा पानी होता है वो कैसा हो जाता है, पूरा विषैला हो जाता है, जैसे पॉल्यूट हो जाता है बहुत ज़्यादा। उसमें क्या हो जाता है, जहर वगैरह दिन पर दिन पनपने लगते हैं एंड गंदी गंदी बदबू वगैरह ये सब आते हैं। इसकी वजह से हमें क्या करना पड़ता है, वो हमारे ही अंदर जाता है, है ना। हम सांस लेंगे, हम उस रास्ते से गुजरेंगे, हम सांस लेंगे तो वो हमारे अंदर ही आएगा। ऑफकोर्स अंदर आएगा कि नहीं आएगा, अंदर आएगा, हमारे ही अंदर आएगा। तो उससे क्या होगा, हमारा ही नुकसान नुकसान हो रहा है। तो वैसे ही हमें वाटर पॉल्यूशन में बताया गया है, water water waste is also given out factory into their surrounding. If water from such polluted skip in, जैसे देखिए वाटर वाटर रिसोर्सेज क्या करते हैं हम, जैसे जैसे हम वाटर रिसोर्सेज में डालेंगे उसके आसपास का जो एरिया होता है, जैसे ये हमारा, ये हमारी एक नदी है एंड उसके आसपास की जो ज़मीनें हैं, हम यहाँ से फैक्ट्री से हम यहाँ से पानी को इधर पे फेंक रहे हैं, बट ये जो पानी इस जगह को गंदा करेगा साथ साथ इस बाहर की जगहों पे भी आएगा। ये जगह पे जब आएगा पानी तो ये क्या हो जाएगा, ये जो लैंड है वो भी पॉल्यूट हो जाएगा, उसमें भी गंदगी आ जाएगी एंड इस लैंड पे हम कोई भी पेड़ पौधा नहीं उगा सकते, वो अपने आप ख़त्म होने लग जाएगा। इस जगह की जो जो भी ये क्या हो जाएगा, इनफर्टाइल हो जाएगा। ये जगह कैसे हो जाएगा, सूखी ज़मीन जो होती है ना उस तरह का हो जाएगा। यहाँ पे हम कोई भी प्लांट नहीं उगा पाएंगे, कुछ भी आ, जैसे ये ज़मीन बंजर बंजर टाइप की हो जाएगी, जैसे हम कुछ मतलब फर्टाइल कुछ वो उगा नहीं सकता अपनी जगहों पे। तो इसकी वजह से हमें क्या करना पड़ता है, इस पे दिन पर दिन बहुत सारे केमिकल प्रोसेसेस करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से कुछ प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो भी होते हैं, बट वो कैसे हो जाता है प्लांट, अगर हम नेचुरल तरीके से कोई फ्लावर क्या बोलते हैं एप्पल्स को, जैसे फ्रूट वगैरह, कोई भी फ्रूट हो जिसको हम नेचुरल तरीके से उगाएंगे तो वो ज़्यादा हम ही खाने वाले हैं, वो हमारे बॉडी को ज़्यादा अच्छी तरह से लगने वाला है। एंड वैसे ही अगर हम ऐसी जगहों पे प्रोसेसेस करेंगे, प्रोसेसेस करेंगे एंड then प्लांट लगेगा, उसमें जो फ्रूट्स आएंगे वो फ्रूट्स खाएंगे तो उसमें तो पॉल्यूट होगा, वो, वो तो कैसे साइंटिफिक प्रोसेस से निकला हुआ है, उसमें कितने सारे जी आ, कीटनाशक वगैरह ये सब लगाए गए हैं, तो वो सब की वजह से क्या हो जाएगा, ये, ये फ्रूट भी हमारे बॉडी के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। ओके, सो इससे हमें कुछ न्यूट्रिशन कुछ अच्छा नहीं मिलने वाला है। तो इसीलिए ये ये एक कंपनी के वजह से कितना नुकसान हो रहा है, इसमें एक, एक पानी का भी नुकसान हो रहा है, ज़मीन का भी नुकसान हो रहा है। एंड ये जो धुआं छोड़ने वाला है, ये धुआं जो दिन पर दिन छोड़ेगा, जो आप लोग कहीं इंडस्ट्रियल एरिया में अगर रहते होंगे, जैसे मैं रहती हूँ बोईसर में, तो यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियल एरिया है, तो यहाँ पे क्या है, बहुत सारी कंपनियाँ वगैरह है। एंड शाम के टाइम पे अगर आप लोग रहते होंगे ऐसी जगहों पे, तो आप लोग शाम के टाइम पे देखते होंगे तो कोई कंपनियाँ होती है ना, जैसे कि हम मान लेते हैं ये एक कंपनी है, ये एक कंपनी है, ऊपर का जो ये पार्ट होता है ना, यहाँ से चिमनी से धुआं निकलता है। एंड ये धुआं क्या होता है, विदाउट प्रोसेस के ये धुआं बहुत ज़्यादा बेकार होता है हमारे बॉडी के लिए। एंड यही धुआं निकलने के बाद क्या होता है, हमारे पूरे एनवायरनमेंट में फैल जाता है। अगर ये पूरे एनवायरनमेंट में फैलेगा तो आप ही बताओ, दिन पर दिन प्लांट्स तो कम होते जा रहे हैं, प्लांट्स कटते जा रहे हैं, तो वो कैसे, कैसे हमारे वाटर, हमारे एयर को, कैसे हमारे एयर को, कैसे हमारे एयर को शुद्ध करेगा, कैसे उसको क्लीन करेगा, अगर वो खुद और हमारे प्लांट्स ही हमारे लिए ऑक्सीजन लाते हैं एंड खुद कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, तो बट अगर जो ये दिन पर दिन कार्बन डाइऑक्साइड इतना ज़्यादा निकलता जा रहा है, इन कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेने के लिए हम प्लांट्स को ही कट कर रहे हैं, तो कैसे हमें ऑक्सीजन मिलेगा अच्छा। तो इसीलिए ये क्या हो रहा है, हमारे पूरे एनवायरनमेंट में फैलता जा रहा है एंड वही हम अपने बॉडी के अंदर लेते हैं और हमें बहुत सारी हैजा वगैरह ऐसी बहुत सारी बीमारियां जो ऑक्सीजन से रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां हमें होती जा रही है दिन पे। तो हमने देखा है कि कंपनीज़ वगैरह से निकलने वाले चीज़ों के वजह से क्या हो रहा है, हमारा वाटर एंड सॉइल क्या हो रहा है, पॉल्यूट हो रहा है। इसकी वजह से वाटर पे क्या प्रॉब्लम हो रहा है, वाटर पॉल्यूट हो जाता है तो हम पानी को पी नहीं सकते, पानी में नहा नहीं सकते, उसमें उसका कोई यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अनप्रोसेस्ड वाटर रहता है, वो उसमें मतलब बहुत ज़्यादा केमिकल्स वगैरह होते हैं, तो हमारे बॉडी के लिए बेकार होता है वो। एंड हम लैंड्स को भी क्या कर सकते हैं, लैंड हमारा क्या हो जाता है, इनफर्टाइल हो जाता है, हमारा जो सॉइल होता है, मिट्टी होता है, वो क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, उसमें हम कोई भी पेड़ पौधा नहीं उगा सकते हैं। अगर उगाएंगे भी, अगर वो बाई चांस उगा भी तो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा विषैला रहेगा हमारी बॉडी के लिए, वो बहुत ज़्यादा बेकार रहेगा। एंड अगर एनिमल्स ने उसको खाया तो एनिमल्स के लिए भी बहुत बेकार रहेगा। सो, उसकी वजह से हम क्या करते हैं, उस पर बहुत ज़्यादा प्रोसेस करते हैं, उसको केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं, पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं उसको क्या कर, क्या करने के लिए, ग्रो करने के लिए। एंड इसकी वजह से भी क्या हो, क्या होता है, दिन पर दिन एनिमल्स एंड एनिमल्स वगैरह की क्या होती जा रही है, पॉपुलेशन, प्लांट एंड एनिमल्स का पॉपुलेशन क्या होते जा रहा है, कम होते जा रहा है। And their number is reducing, their न, उसका नंबर क्या होते जा रहा है, दिन पर दिन ख़त्म होते जा रहा है, कम होते जा रहा है एनिमल्स का। ओके, एनिमल्स जैसे कि टाइगर वगैरह, अब तो शायद टाइगर बहुत ज़्यादा ही कम बचे हुए हैं, हम देखते हैं हमारे इंडिया में ही टाइगर बहुत ज़्यादा कम बचा हुआ है। टाइगर्स वगैरह पे, लॉयन वगैरह, ये सब क्या होते जा रहे हैं, दिन पर दिन ख़राब ख़त्म होते जा रहे हैं। किसकी वजह से, डिफॉरेस्टेशन की वजह से। एंड हम बस यही नहीं कह सकते कि हम कंपनियों के वजह से, सिर्फ कंपनियां ही, कंपनी के वजह से ही इतना ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। हम खुद भी पॉल्यूशन के रीज़न हम खुद भी है, क्योंकि हम भी तो गंदगी करते हैं। सबसे ज़्यादा फ्यूल का यूज़ करते हैं ना, बहुत ज़्यादा फ्यूल का यूज़ कर, करती है घर में, जो नॉर्मल घर में जो डेली यूज़ की लेडीज़ वगैरह खाना जो बनाती है, हम घर में खाना बनाने के लिए भी बहुत सारे फ्यूल का यूज़ करते हैं। और फ्यूल का यूज़ करने की वजह से क्या होता है, उससे भी धुआं निकलता है एंड वो धुआं भी क्या होता है, एनवायरनमेंट में पूरा फैल जाता है। बट उसको साफ़ करने के लिए हमारे पास प्लांट की, प्लांट है क्या उतनी उतनी मात्रा में, उतना ज़्यादा क्वांटिटी में हमारे पास प्लांट है क्या? नहीं, हम प्लांट को भी कट कर रहे हैं एंड बहुत ज़्यादा धुआं भी कर रहे हैं। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा फ्यूल का यूज़ करती है, बट उससे भी ज़्यादा नॉर्मल जो डेली यूज़ में जो लेडीज़ खाना बनाती है उन वो भी बहुत ज़्यादा फ्यूल का यूज़ करते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, फ्यूल का कम यूज़ करना चाहिए। नॉर्मल जो डेली यूज़ में हम खाना बनाते हैं या फिर हम पेट्रोल वगैरह का यूज़ करते हैं बाइक, कार ये सब चलाने वगैरह के लिए, तो उसका भी क्या करते, क्या करना चाहिए, थोड़ा कम यूज़ करना चाहिए। जितना ज़्यादा हो, जितना ज़्यादा हो हम गैस का यूज़ करते हैं और नॉर्मल जो ये सी एन जी गैसेस होते हैं उसका यूज़ करना चाहिए हमें बाइक्स वगैरह के लिए, ट्रैवलिंग के लिए, या फिर पब्लिक, पब्लिक जो पब्लिक के लिए जो बनाया गया है ट्रेन्स वगैरह, ट्रेन या बसेस, इस सब में ज़्यादा ट्रैवल करना चाहिए। खुद के ओन व्हीकल्स का यूज़ करते हैं एंड उसकी वजह से बहुत ज़्यादा हम धुआं फैलाते हैं। सो, इस, इस चैप्टर में हमें इतना ही बताया गया है पॉल्यूशन के बारे में। ओके, सो नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सो, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।